हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जारा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola G22 Android iPhone में आप Lift to Wake Setting को जो है Enable कैसे कर सकते हैं और Lift to Wake Setting जो है Enable होने के बाद काम कैसे करती हैं आज की इस वीडियो हम आपको डिटेल में जनकारी देने वाला हूँ तो चलिए यहाँ पर जो हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने फोन में Setting पेज ओपन करे लेना है इसके बाद यहाँ पर आपको Setting पेज में नीचे की साइड आना है और यहाँ पर आपको जो है Display का यह Option देखने को मिलेगा इसे Select कर लेना है इसके बाद आपको Display के इस पेज में सबसे नीचे आना है और यहाँ पर आपको Second Last Option मिल जाता है Lift to Wake ठीक है तो इसे Lift to Wake के सामने एक बटन दे रखा है इसे आपको Select करेंगे तो यहाँ पर Lift to Wake Setting जो है आपकी Enable हो जाती है अब यह Lift to Wake Setting जो है Enable होने के बाद काम कैसे करती है यह मैं आपको बता देता हूँ जब यह आपके मॉइल फोन की स्क्रीन आफ होगी और आपका मॉइल फोन कहीं पर भी रखा हुआ है टेवल पे किसी भी जगे पर रखा हुआ है तो आपको अपने फोन को उठाना है तो आपके मॉइल फोन की जो light होती है वो आपकी on हो जाती है तो यह Lift to Wake Setting जो है कुछ इस तरीके से काम करती है आपके Motorola G22 Android मॉइल फोन में अब मैं आपको इस setting को ढूणने का इस shortcut तरीका बता देता हूँ कि कैसे आप Lift to Wake setting को अपने Motorola G22 Android मॉइल फोन में shortcut तरीके से कैसे ढूण सकते है इसके लिए आपको करना क्या है कि आपको मॉइल के home screen पर आना है और setting page उपन कर लेना है और सबसे उपर आपको search setting का यह option दिखाई देता है इसे आपको select कर लेना है अब यहाँ पर आपको search bar में type करना है lift to wake lift to wake आपको यहाँ पर पूरा name यहाँ पर setting का डाल देना है तो नीचे की side में आपको इस तरीके से lift to wake का यह option दिखाई देगा जब यह option दिखाई देगा तो इसे आपको select कर लेना है इससे होगा क्या कि आपको मुवाइल फोन आपको direct इस setting में लेकर आ जाता है और इस setting को highlight करके दिखाता है इस तरीके से ठीक है जैसे मेरा phone इस color में इस setting को highlight कर रहा है तो यह एक shortcut तरीका है lift to wake setting को ढूंड़नेगा अपने मुवाइल फोन में ठीक है तो यहां पर जो है इस setting को आप इस shortcut तरीके से ढूंड़के easily enable करके use कर सकते हैं आप